दोस्तों, इस वीडियो में हम banking awareness का मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कवर करेंगे। इस वीडियो में हम देखेंगे कि bearer cheque क्या होता है, order cheque क्या होता है, crossed cheque क्या होता है, एंटी डेटेड चेक क्या होता है, पोस्ट डेटेड चेक क्या होता है और स्टेल चेक क्या होता है। स्टेप बाय स्टेप आसान शब्दों में मैं आपको सारी चीजें समझाऊंगा। सबसे पहले एक बार हम डिस्कस करते हैं कि हमारा bearer cheque क्या होता है। वेल, bearer cheque को भी हम एक्सप्लेन करें उससे पहले हम एक बार ये देख लेते हैं कि चेक को भरते कैसे हैं। अब देखो, जैसा कि आपको यहां पर चेक दिखाई दे रहा है, इसके अंदर जो भी नीचे आपको ये अकाउंट नंबर दिखाई दे रहा है, ये आपका अकाउंट नंबर होता है। यहां पर ये अकाउंट नंबर अकाउंट होल्डर का है। जैसे उदाहरण के तौर पे जिस भी बैंक का ये चेक है, उस बैंक ने एक अकाउंट नंबर अकाउंट होल्डर को इश्यू किया है। यहां पर ये उसका अकाउंट नंबर है। नीचे अकाउंट होल्डर को अपने सिग्नेचर करने होते हैं। टॉप पर आपको डेट दिखाई देगी, जो भी आज की डेट है। जैसे उदाहरण के तौर पे मान लीजिए आज की डेट है 1 जनवरी 2022, तो यहां पर हम डेट डाल देंगे। अब सबसे इंटरेस्टिंग बात चेक की यह है कि चेक सिर्फ 3 महीने के लिए ही वैलिड होता है। जैसे अगर आज की डेट 1 जनवरी 2022 है तो ये चेक सिर्फ और सिर्फ 3 महीने के लिए ही वैलिड होगा, यानी 1 जनवरी से 1 फरवरी, 1 मार्च और 1 अप्रैल 2022 तक ही ये चेक वैलिड होगा। अगर कोई व्यक्ति 1 अप्रैल के बाद बैंक में ले जाकर के ये चेक देता है तो इस केस में बैंक इस चेक को फाड़ देगा, क्योंकि इस चेक को हम बोलेंगे स्टेल चेक। अब ये चेक यूजलेस हो चुका है क्योंकि इसकी डेट एक्सपायर हो चुकी है। अब इन सब के अलावा टॉप पर आपको उसका नाम डालना है पे के अंदर, जिस व्यक्ति को आप पैसा भेजना चाहते हो। जैसे उदाहरण के तौर पे मान लीजिए ये चेक ए के नाम पे है, मान लीजिए ए अकाउंट होल्डर है, तो नीचे ए अपने सिग्नेचर कर देगा और टॉप पर मान लीजिए ए पेमेंट करना चाहता है बी को, तो टॉप पर पे के अंदर ए डाल देगा बी का नाम, क्योंकि ए पैसा भेजना चाहता है बी को। इन सब के अलावा नीचे अमाउंट डाल देगा कि कितनी अमाउंट भेजना चाहता है। जैसे उदाहरण के तौर पे मान लीजिए ए बी को 1 लाख रुपए भेजना चाहता है, तो यहां पर वर्ड्स में लिख दिया जाएगा 1 लाख रुपीज ओनली और साइड में फिगर्स में लिख दिया जाएगा 1 लाख, यानी फिगर्स में 1 लाख लिख दिया जाएगा। ये बेसिक टर्म थी चेक भरने की। अब सबसे पहले हम ये देखते हैं कि bearer cheque क्या होता है। जैसे अब मान लीजिए ये चेक ए ने बी के नाम पे काट दिया, इन केस ए से या बी से किसी से भी ये चेक गुम हो गया और मान लीजिए मुझे ये चेक मिल गया। अब मैं इस चेक को बैंक में लेकर के जाता हूं। अब मेरा इस चेक से कोई भी रिलेशन नहीं है, कोई लेना देना नहीं है। मान लीजिए सड़क पे मुझे ये चेक मिल गया, अब मैं ये चेक बैंक में लेके चला गया और मैंने बैंक में जैसे ही इस चेक को रिप्रेजेंट किया और बैंक में मैंने जैसे ही कहा कि मुझे 1 लाख रुपए दे दीजिए, इस केस में क्या आपको लगता है कि बैंक में से कोई सवाल पूछेगा? नहीं, बैंक मुझे इजीली 1 लाख रुपए दे देगा, क्योंकि यहां पर क्लियरली लिखा हुआ है पे टू बी और बियरर। अब बियरर का मतलब ही यही है एनोनिमस, यानी अनजान। बियरर का मतलब सिंपली यह है कि जिसके भी हाथ में ये चेक है वो उस चेक का मालिक है। यानी इस केस में जिस भी व्यक्ति, चाहे आपके हाथ में भी ये चेक लग जाता और आप अगर बैंक चले जाते, इजीली बैंक आपको पेमेंट करता। अब इस केस में आप ये मत सोचना कि आप किसी भी बैंक में चले जाओ, जिस भी बैंक का ये चेक है उसी बैंक में ही आपको जाना है, उसी बैंक से ही आपको पेमेंट मिलेगी। अब इस केस में दूसरी तरफ हम बढ़ते हैं, bearer cheque के बाद आता है order cheque. अब order cheque का सिंपली मतलब क्या है, अब इस केस में पहले तो इनसे गलती होगी, यानी ए और बी से गलती होगी कि चेक गुम हो गया और bearer cheque था और एक लाख रुपए का ए का नुकसान हो गया। अब इस केस में ए को पेमेंट फिर से करनी है बी को। इस केस में ए चाहता है कि मुझे बी को ही पेमेंट करनी है। अब इसको bearer cheque का मतलब समझ आ चुका था। अब ए ने यह सोचा कि इस केस में मैं order cheque काटूंगा, तो ए ने क्या किया, जो साइड में बियरर लिखा हुआ था इसको ए ने इरेज कर दिया और इसकी जगह पर ए ने लिख दिया ऑर्डर। अब ऑर्डर का मतलब यह है कि ए अपने बैंक को ऑर्डर दे रहा है, यानी जिस भी बैंक का चेक है ए अपने बैंक को ऑर्डर दे रहा है कि इस केस में आपको सिर्फ बी को ही पेमेंट करनी है। यानी अगर अब ये चेक गुम भी हो जाता है और मान लीजिए मेरे हाथ लग जाता है और मैं बैंक में जाकर के इस चेक को रिप्रेजेंट करता हूं, तो इस केस में बैंक मुझे पेमेंट नहीं करेगा, क्योंकि इस बार ए समझदार हो चुका है। ए ने बियरर वर्ड को काट दिया है, ए ने यहां पर लिखा है ऑर्डर। ऑर्डर का मतलब यह है कि इस केस में ए ने बैंक को ऑर्डर दिया है कि सिर्फ बी को ही पेमेंट होनी चाहिए। अब बी बैंक में जाएगा। अब इस केस में आपके मन में एक सबसे जरूरी सवाल यह आएगा कि बैंक कैसे वेरीफाई करेगा कि बी ही पेमेंट लेने के लिए आया। अब इस केस में बैंक सबसे पहले बी की आईडी मांगेगा, यानी कोई भी गवर्नमेंट आईडी मांगेगा, बी के सिग्नेचर करवाएगा, उसके बाद ही बी को पेमेंट करेगा। अब इस केस में बी के पास दो ऑप्शंस है, या तो बी अपने अकाउंट में भी पैसा ले सकता है, यानी ऑनलाइन डायरेक्ट बी अपना अकाउंट नंबर डाल दे, सीधा ए चेक बैंक में देगा और बी के अकाउंट में पैसे चले जाएंगे, या फिर बी बैंक में जाकर के कैश भी ले सकता है। यानी बी के पास दोनों ऑप्शन है, चाहे वो अपने अकाउंट में पैसा ले ले या फिर बैंक में जाकर के कैश ले ले। ये सिंपली मतलब था order cheque का। तीसरा आता है crossed cheque. अब crossed cheque का मतलब क्या है, चेक के बीच में दो पैरेलल लाइंस खींचनी है, चाहे कॉर्नर में खींच दो चाहे बीच में खींच दो, कहीं पर भी जब आप दो पैरेलल लाइंस खींचोगे इसका मतलब होता है क्रॉसिंग ऑफ चेक। अब crossed cheque का मतलब क्या होता है, crossed cheque का सिंपली मतलब यह होता है कि इस बार ए, यानी इसी एग्जांपल को हम लेके चल रहे हैं, ए ने चेक काटा बी के नाम पे, वही सारा एग्जांपल सेम है, ए ने चेक काटा बी के नाम पे, लेकिन इस बार ए ने चेक के ऊपर क्रॉसिंग कर दी। अब क्रॉसिंग का सिंपली मतलब यह है कि ए अपने बैंक को यह कह रहा है कि इस बार पैसा तो बी को ही देना है, लेकिन बी को कैश नहीं देना, बी के अकाउंट में ही पैसा ट्रांसफर होना चाहिए। यानी अगर चेक के ऊपर क्रॉसिंग की हुई है तो उसका सिंपली मतलब यह है कि जो भी पेई है, यानी जिसके भी अकाउंट में पैसा ट्रांसफर होना है, वो व्यक्ति इस बार बैंक में जाकर के कैश नहीं ले सकता, सिर्फ और सिर्फ बैंक उसके अकाउंट में ही पैसा ट्रांसफर करेगा। यानी क्रॉसिंग का मतलब यह है कि ए अपने बैंक को बोल रहा है कि बी के अकाउंट में ही पैसा डालना है, बी को कैश नहीं देना। अब दोबारा से एक बार रिवाइज करते हैं, Bearer cheque का मतलब यह था कि जिसके भी हाथ में चेक है वो चेक का मालिक है। उसके बाद order cheque का मतलब था कि ए ने बैंक को ऑर्डर दिया कि इस बार सिर्फ बी को ही पेमेंट करनी है, चाहे बी इसका कैश ले चाहे बी अपने अकाउंट में पैसा ले। उसके बाद क्रॉसिंग का सिंपली मतलब यह है कि ए अपने बैंक को बोल रहा है कि इस बार सिर्फ और सिर्फ बी के अकाउंट में ही पैसा डालना है, बी को कैश नहीं देना। इन सब के अलावा एक टर्म आती है अकाउंट पे ही, यानी क्रॉसिंग। क्रॉसिंग का मतलब तो यह है कि दो पैरेलल लाइंस आपने खींच दी। एक टर्म होती है अकाउंट पे ही, यानी क्रॉसिंग तो हुई है, दो पैरेलल लाइंस तो आपने खींची है, लेकिन दो पैरेलल लाइंस के बीच में आपने अकाउंट पे ही लिख दिया। अब अकाउंट पे ही और सिंपल क्रॉसिंग का क्या मतलब है, देखो एक टर्म आती है एंडोर्समेंट ऑफ चेक। जैसे बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल आसान शब्दों में मैं आपको समझाऊंगा, पांच मिनट में आपका कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा। एक टर्म होती है account payee cheque. जैसे मान लीजिए मैंने आपको एक चेक काट के दिया, यानी मैं अकाउंट होल्डर हूं, एक लाख रुपए मैंने आपको पे किए, राइट, मैंने आपके नाम पे चेक काट दिया। अब यही एक लाख रुपए मान लीजिए आपको अपने फादर को पे करने हैं, राइट, मैंने आपको चेक दिया आपके नाम पे काट के, आपको एक लाख रुपए अपने फादर को देने थे, राइट। अब इस केस में आपने ये सोचा कि अब मैं नया चेक क्यों काटूं, जो चेक मैंने आपको दिया है उसी चेक के पीछे आपने लिख दिया पे टू माय फादर, जो भी आपके फादर का नेम है। चेक वही है जो मैंने आपको दिया है, आपने उसी चेक के पीछे अपने फादर का नेम लिख के बैंक में डिपॉजिट किया, यानी ये पैसा डायरेक्ट आपके फादर के अकाउंट में चला जाएगा। इसे हम बोलते हैं एंडोर्समेंट ऑफ चेक, यानी आपने एक नया चेक नहीं काटा, उसी चेक के पीछे ही आपने नए व्यक्ति का नाम लिख दिया और डायरेक्ट पैसा आपके अकाउंट से उनके अकाउंट में चला जाएगा, राइट। इसे हम बोलते हैं एंडोर्समेंट ऑफ चेक। अब जो सिंपल क्रॉसिंग होती है, यानी जो सिंपल दो पैरेलल लाइंस होती है जिसे हम क्रॉसिंग ऑफ चेक बोलते हैं, उस केस में एंडोर्समेंट अलाउड है, यानी आप कितनी बार मर्जी मल्टीपल लोगों को आगे पैसा भेज सकते हो एक ही चेक में, यानी एक ही चेक के पीछे आप लोगों के नाम लिखते जाओ, pay to A, pay to B, pay to D, pay to E, ऐसे आप कितनी भी एंडोर्समेंट करते जाओ, ये अलाउड है पैरेलल अगर आपने लाइंस खींची है। लेकिन अगर आपने पैरेलल लाइंस खींची है उसके बीच में आपने अकाउंट पे ही लिखा, जैसे अगर मान लीजिए जो चेक मैंने आपको एक लाख रुपए का दिया है उसके अंदर मैंने दो पैरेलल लाइंस जो खींची हैं उसके अंदर अगर मैंने अकाउंट पे ही लिख दिया तो इस केस में वो चेक अब आप अपने पिताजी को नहीं दे सकते, क्योंकि अकाउंट पे के अंदर एंडोर्समेंट अलाउड नहीं है। तो यही सिंपल सा डिफरेंस था नॉर्मल क्रॉसिंग ऑफ चेक और अकाउंट पे के अंदर। दोस्तों उम्मीद करता हूं banking awareness का जो ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक था जो काफी बच्चों को समझ में नहीं आता, उम्मीद करता हूं कि ये आपको समझ आया होगा। banking awareness की कंप्लीट playlist भी मैंने बनाई हुई है, उस playlist का लिंक भी मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। पूरा banking awareness का कंप्लीट syllabus मैंने बताया हुआ है, उसकी सारी वीडियोस आप इजीली देख सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। दोस्तों अगर आपको वीडियो जरा सी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अभी के लिए this is the end of the video, thanks for listening and thank you all.